वेलकम दोस्तों, आज हम syphilis की बीमारी के बारे में बात करेंगे। आप आगे क्या जानोगे? vdrl, tpha और आरपीआर का टेस्ट का syphilis की बीमारी में क्या महत्व है? क्या सफल इलाज के बाद vdrl report नेगेटिव हो जाती है? syphilis syphilis का इलाज कैसे करते हैं? syphilis कैसे फैलता है? एक्सपोजर से कितने दिन बाद report कराना चाहिए? syphilis के क्या लक्षण होते हैं और उसके कितने स्टेज होते हैं? syphilis का निदान के लिए क्या महत्वपूर्ण है? क्या एक बार अनजान व्यक्ति से असुरक्षित संबंध से syphilis हो ही जाता है? किसको टेस्ट कराने की ज़रूरत होती है? और आखिर में क्या syphilis मिट सकता है या नहीं? सबसे पहले देखते हैं vdrl test क्या है। vdrl test का full form venereal disease research laboratory, जिस संस्था संस्था ने ए ए report इन्वेंशन किया था, उसके आधार पर इस टेस्ट का नाम रखा है। यह टेस्ट syphilis नाम की बीमारी के लिए करते हैं। syphilis बीमारी ट्रेपोनेमा पैलिडम नाम का बैक्टीरिया से होती है और जिस इंसान के अंदर ये बैक्टीरिया जाता है तो उसके अंदर ये एंटीबॉडी बनता है इसके खिलाफ, और इसके खिलाफ ये एंटीबॉडी डिटेक्ट करने के लिए, पता लगाने के लिए vdrl test का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन यह टेस्ट नॉन स्पेसिफिक है, मतलब ये सिर्फ ट्रेपोनेमा पैलिडम जो syphilis का बैक्टीरिया उसी के एंटीबॉडी को डिटेक्ट करे ऐसा ज़रूरी नहीं है। यदि किसी और किस्म का भी बैक्टीरिया तो किसी और चीज़ भी है बॉडी में, तब भी ये report positive आ आता है। मतलब कि ये पर्टिकुलर स्पेसिफिक टेस्ट नहीं है ट्रेपोनेमा पैलिडम के लिए। तो क्या vdrl का report positive आता है तो इसका मतलब क्या है? यदि किसी का report vdrl positive आता है तो उसका मतलब होता है कि उसको syphilis बीमारी हो सकती है, होने की संभावना है, लेकिन होगा ही ऐसा ज़रूरी नहीं है। इसीलिए positive VDRL is equal to syphilis ऐसा नहीं होता। ये syphilis हो भी सकता है और ना भी हो। तो पॉजिटिव vdrl फाइनल होती है या उसको किसी और टेस्ट से कंफर्म करना होता है। तो यदि किसी का report vdrl positive आता है तो syphilis के लिए फाइनल report नहीं मानी जाएगी। उसको कंफर्म करने के लिए आपको tpha नाम का report कराने की आवश्यकता होती है, जिसका फुल फॉर्म है ट्रेपोनेमा पैलिडम हिम एग्लूटिनेशंस।
अब इलाज को मॉनिटरिंग करने के लिए, यानी कि इलाज से सही हुआ है कि नहीं हुआ, वो जानने के लिए आपको इलाज चालू करने से पहले कौन सा report कराने की आवश्यकता होती है। तो कोई भी इंसान का tpha का report मान पहले vdrl का report पॉजिटिव आया, उसको कंफर्म किया tpha से, यदि वो भी पॉजिटिव आया तो आपको सीधा इलाज चालू नहीं करना है। इलाज चालू करने से पहले vdrl का टाइटर चेक करना है, मतलब उसकी मात्रा चेक करनी है। वो आरपीआर मेथड से चेक होता है। तो मान लो किसी का आरपीआर मेथड से टेस्ट कराया और वो उसका वैल्यू one is to thirty two आया, ठीक है, तो वो उसका टाइटर हुआ। तो एक कंफर्म हो गए, मान लो कि टाइटर भी करा लिया, तो अब syphilis का इलाज कैसे करते हैं? आमतौर पर syphilis का इलाज करने के लिए सबसे अच्छा तरीका पेनिसिलिन इंजेक्शन्स होता है। यदि कहीं पर वो उपलब्ध नहीं है तो उसके ऑप्शन में डॉक्सीसाइक्लिन 100 मिलीग्राम सुबह शाम 14 दिन के लिए लेना होता है। लेकिन ये सेकंड ऑप्शन है डॉक्सीसाइक्लिन, पहला ऑप्शन से पेनिसिलिन इंजेक्शन्स, जिसमें आपको करीब कुल मिला के तीन बार इंजेक्शन्स लेने के लिए जाना होता है। और आप जब भी इंजेक्शन लेने के लिए जाते हो तो तब हर बार आपको पेनिसिलिन से रिएक्शन होने की संभावना तो नहीं है, उसके लिए पहले वही इंजेक्शन की थोड़ी मात्रा आपके चमड़े के अंदर डालकर उसका टेस्ट वेट करना है आधा घंटे से एक घंटा, और वो नॉर्मल होता है तो फिर आपको इसके बटक्स में वो इंजेक्शन दिया जाएगा। और एक बार जब इंजेक्शन देने जाते हो तो दोनों बटक्स में तीन विजिट होगी एक हफ, एक एक हफ्ते के अंतराल पे। तो आपको कुल इंजेक्शन तीन बार लेना होगा और कुल इंजेक्शन लगेंगे छः। तो क्या सफल इलाज के बाद vdrl report नेगेटिव हो जाती है? तो आमतौर पर लोग ऐसा ही मानते हैं कि एक बार मैंने इंजेक्शन लिया तो मेरा report क्यों नेगेटिव नहीं हो रहा। तो समझिए यहाँ पर हमने आगे देखा कि vdrl report आपका एंटीबॉडी चेक करता है, आपका बैक्टीरिया नहीं चेक करता। तो आप इंजेक्शन्स लोगे तो आपके बैक्टीरिया ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन जो उस बैक्टीरिया के खिलाफ में जो बॉडी ने एंटीबॉडी बनाया है वो ख़त्म हो भी सकता है और ना भी हो, तो आपका vdrl का report नेगेटिव आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता। लेकिन इससे ये पक्का कुछ नहीं होता कि आपका report सब उसके इलाज सफल हुआ है कि नहीं हुआ। इलाज सफल हुआ है कि नहीं हुआ वो जानने के लिए आपको vdrl का report नहीं कराना है। यदि vdrl report नेगेटिव नहीं होता तो इलाज की सफलता कैसे पक्की करें? तो इलाज की सफलता पक्की करने के लिए आपको वापस टाइटर कराना है छः महीने के बाद। आपका इंजेक्शन का जो कोर्स है वो ख़त्म हो जाए, उसके बाद वापस आपको R V D R L by R P R titre R P R titre कराना है। और मान ले के एग्जाम्पल के तौर पर आपका शुरुआत इलाज से पहले टाइटर आया था one is to thirty two, तो वन वन चौथाई हो जाना चाहिए, मतलब वो वन इस टू एट से कम हो जाना चाहिए। यदि चौथाई हो जाता है तो आपका इलाज सफल है। बाद में भले ही आपका vdrl report positive आता हो, लेकिन आपको उस चौथाई vdrl टाइटर होने के बाद ये पक्का हो जाता है कि आपका इलाज सही से हुआ है, बैक्टीरिया मर चुके हैं और आपको अब और कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पर syphilis एक एसटीडी है, मतलब कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ है, यानी कि एक गुप्त रोग है। वो कैसे होता है? ट्रेपोनेमा पैलिडम नाम के बैक्टीरिया के कारण होता है। ये बैक्टीरिया किसी इंसान के अंदर है और इसके साथ कोई असुरक्षित जातीय संबंध रखता है तो सामने वाला इंसान के अंदर ये जा सकता है। अब syphilis कैसे फैलता है? syphilis तीनों किस्म के असुरक्षित जातीय संबंध से हो सकता है, मुख मैथुन, योनि मैथुन, गुदा मैथुन। और उसके अलावा एक और भी कारण है, वह है यदि किसी प्रेग्नेंट लेडी को syphilis है तो आने वाले बच्चे को डिलीवरी के टाइम पे एच आई सॉरी syphilis हो सकता है। क्या किस करने से syphilis फैलता है? सिंपली सी सिंपल किस से syphilis नहीं फैलता, लेकिन यदि कि किस ओरल सेक्स का हिस्सा है तो फिर syphilis इससे फैल सकता है। एक्सपोजर से कितने समय बाद report करा सकते हो? आपको यदि किसी का एक्सपोजर है और एक्सपोजर हुआ कि उसके बाद आपको चेक कराना है कि आपको syphilis हुआ है कि नहीं हुआ है, तो report से जांच करने के लिए आपको कम से कम 28 दिन का इंतज़ार करना है और 28 दिन के बाद आपको अपना syphilis का vdrl test करा सकते हो। syphilis के लक्षण क्या होते हैं और उसके कितने स्टेज होते हैं? तो सबसे पहले देखते हैं स्टेज वन। स्टेज वन में एक या उससे अधिक सख्त, गोल, बिना दर्द और बिना खुजली वाला अल्सर छाला है तो घाव होगा। वो घाव तीन से छः हफ्तों तक रह सकता है। यदि कोई इंसान इलाज कराता है या नहीं कराता है, वो फिर भी अपने आप ठीक हो जाता है। अब ये घाव यदि किसी से ओरल सेक्स से मुंह एंट्री हुआ है बॉडी में, तो ये घाव जीभ पर रहेगा, जबान पर रहेगा। यदि किसी को ये पेनिस के थ्रू एंट्री हुआ है तो ये घाव पेनिस पर होगा। और यदि किसी को ये घाव ये syphilis का जो बैक्टीरिया है वो वजाइना के थ्रू गया है तो फिर वजाइना पे ये घाव दिखेगा।
अब वो इसका इलाज कराते हैं कि नहीं कराते, वो तीन से छः हफ्ते बाद वो ठीक हो जाता है। उसके बाद स्टेज टू के लक्षण क्या होते हैं? चमड़ी या तो म्यूकस मेम्ब्रेन, जो छाला मुंह का जो अंदर का जो सॉफ्ट स्किन है उसको म्यूकस मेम्ब्रेन बोलते हैं, या तो वजाइना या तो रेक्टम, जिस पर रैशेस आते हैं मतलब काले डग दाग हो जाते हैं और वो बिना खुजली वाले होंगे। और ये जो सेकंड स्टेज है वो छः हफ्ते से लेके छः महीने तक चल सकता है, जिसमें इसके साथ चमड़े रेशिस के साथ साथ लिम्फ नोड में बढ़ जाना, बुखार होना, सोर थ्रोट होना, हेयर लॉस होना, सिर दर्द होना, वेट लॉस होना, मसल्स पेन या तो बहुत सारी थकान लगना, ऐसे लक्षण स्टेज टू के अंदर आ सकते हैं। इसकी मात्रा इंसान टू एक इंसान से दूसरे इंसान में कम या ज़्यादा हो सकती है। यहाँ स्टेज टू में एक इनसे ज़्यादातर एक से ज़्यादा ऐसे जीभ पर छाले दिखने को मिलेंगे। हाथ में जो है ब्लैक डॉट्स वो हाथ में भी दिख सकते हैं, या तो पाँव की जो नीचे की चमड़ी है उस पर भी ऐसे ब्लैक डॉट्स दिख सकते हैं, और बैक पर भी अपनी जो चमड़ी है उस पर भी इस किस्म के स्किन रैशेस आ सकते हैं। उसके बाद स्किन स्टेज टू के बाद आता है लेटेंट स्टेज, जिसमें सालों तक इंसान को कोई भी किस्म की कोई भी तकलीफ नहीं होती, कोई लक्षण नहीं होता, कोई चिन्ह नहीं होता। उसके बाद आता है स्टेज थ्री के लक्षण, जो इन्फेक्शन से करीबन 10 से 30 साल के बाद आता है और बिना इलाज भी ज़्यादातर लोगों को ये ये स्टेज तक नहीं पहुंचते। तो इसका मतलब ऐसा बिल्कुल नहीं है कि किसी को vdrl syphilis की बीमारी हुआ तो हर किसी को स्टेज थ्री होगा ही, ऐसा नहीं होता। आप इलाज कराओगे तो नहीं होगा, वो पक्का है। और कोई लोग मान लो नहीं कराते, उसको पता ही नहीं लगता, तब भी वो स्टेज थ्री पे पहुंचेगा ही, ऐसा ज़रूरी बिल्कुल नहीं है। स्टेज थ्री है वो गंभीर है, वो हृदय पर, दिमाग पर और आंख पर ज़्यादातर किस्सों में दिखता है। इसके अलावा शरीर के और हिस्सों में भी ये हो सकता है। आमतौर पर देखे जाने वाला न्यूरोसिफिलिस यानी कि दिमाग का syphilis, जिसमें क्या-क्या लक्षण होते हैं? तीव्र सिर दर्द, स्नायु और हलन चलन में तकलीफ, पैरालिसिस यानी कि हाथ या पैर का नहीं हिला पाना, सुनपन, याददाश्त में कमजोरी।
अब syphilis का निदान के लिए क्या महत्वपूर्ण है? सिर्फ लक्षण या सिर्फ टेस्ट या दोनों? तो कोई भी ऐसी बीमारी, syphilis ऐसी बीमारी है कि आप सिर्फ ना तो लक्षण के आधार पर किसी को कह सकते हो कि इसको syphilis है, तो इसके लिए आपको टेस्ट का भी सहारा लेना ज़रूरी है। इसीलिए आपको दोनों चीज़ ज़रूरी है, लक्षण और टेस्ट, तभी आप किसी का syphilis का निदान कर सकते हो। एक बार अनजान व्यक्ति से असुरक्षित जातीय संबंध syphilis होने की संभावना कितनी है? हम यहाँ पे मान भी लेते हैं कि सामने वालों को syphilis की बीमारी है, तब भी इसके syphilis होने की संभावना तीन से दस परसेंट होती है, बिना कॉन्डम भी कोई सेक्स करता है तो। तो इसका मतलब ऐसा बिल्कुल नहीं होता कि मान लो किसी syphilis वाले इंसान से असुरक्षित एक बार संबंध किया तो syphilis हो ही जाएगा, तो उसकी संभावना सिर्फ तीन से दस परसेंट होती है, सौ फीसदी नहीं होती। अब syphilis के बचने के लिए आपको क्या करना चाहिए? सही उम्र से पहले सेक्स की शुरुआत नहीं करनी चाहिए। मतलब अभी हम बस देखते हैं कुछ बच्चे पंद्रह सोलह सत्रह साल की उम्र में भी ऐसे सेक्स करते हैं, तो उसकी सही उम्र नहीं है। अपने सेक्स की उम्र जो नॉर्मल होती है वहाँ से सेक्स की शुरुआत करें। सिर्फ एक ही पार्टनर रखें, सेक्सुअल पार्टनर्स। आपके जीवन में जितने कम सेक्सुअल पार्टनर्स होंगे उतने ही इसके आपको सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज होने की संभावना कम है। और कंडोम का इस्तेमाल करें, लेकिन कंडोम का इस्तेमाल करने से हमको सौ फीसदी syphilis से मुक्ति मिलेगी, बचाव मिलेगा, ऐसा नहीं होता, क्योंकि अपने शरीर कुछ कुछ जगह ऐसे भी होगी कि जहाँ पे syphilis हो सकता है लेकिन वो कॉन्डोम कवर नहीं कर सकता, तो वहाँ पर syphilis होने की संभावना थोड़ी बहुत और बाई और भी बाकी बचेगी। अब किसको syphilis के लिए टेस्ट कराने की ज़रूरत होती है? हर गर्भवती महिला को अपनी प्रेगनेंसी पता चले तो तुरंत एक बार syphilis का टेस्ट कराना चाहिए। जिन लोगों को एक से ज़्यादा सेक्सुअल पार्टनर्स है, जिन लोगों को कोई और सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ है, जो एमएसए में मतलब के man who have sex with man, यानी कि जो गुदा मैथुन करते हैं, या यदि आपको पता है कि आपके पार्टनर्स को syphilis की बीमारी है, तो इन लोगों को syphilis का रिपोर्ट्स कराना चाहिए। यदि कोई प्रेगनेंसी होती है और syphilis का report positive आता है तो इलाज नहीं कराने पर बेबी पे क्या नुकसान हो सकता है? बेबी का वजन कम हो सकता है, बेबी का डिलीवरी नौ महीने से पहले होने की संभावना हो जाती है। काफ़ी बार बेबी को शुरुआत में कोई लक्षण नहीं दिखते हैं, लेकिन बेबी का इलाज नहीं कराने पर उसके बेबी को मोतियाबिंदु, सुनने में तकलीफ, खींच ऐसी तकलीफ हो सकती है।
क्या syphilis मिट सकता है? तो हाँ, syphilis मिट सकता है, लेकिन आपको याद रखना है कि syphilis मिटने का मतलब ये नहीं है कि vdrl report आपका जो पॉजिटिव था उसको नेगेटिव हो जाना है। आपका टाइटर जो आरपीआर टाइटर है, vdrl titre by RPR method, वो वन चौथाई हो जाना चाहिए। यदि आपका वन चौथाई हो गया है तो आपके अंदर syphilis की बीमारी मिट गई है, आपको ऐसा मानना है। और उसके बाद ना तो आपको कोई syphilis के कारण कोई तकलीफ होगी और ना तो आपके कोई सेक्सुअल पार्टनर्स को उसके syphilis जा, इसके बैक्टीरिया जाने की कोई संभावना है। आखिर में मेरा परिचय, मैं H I V AIDS specialist doctor Ketan Ranpariya. यदि आप मेरे से एच आई वी या तो कोई भी एस टी डी रिलेटेड बीमारी के बारे में कंसल्टेशंस करना चाहते हो तो स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर पर व्हाट्सएप के थ्रू मैसेज करिए। आप मेरे से कंसल्टेशंस बुक कराने के बाद आप मेरे से ऑनलाइन कंसल्टेशंस कर सकते हो। हम हर शनिवार और रविवार दोपहर को एक बजे नया वीडियो के साथ आते हैं, तो देखना ना भूलिए, हर शनिवार और रविवार दोपहर को एक बजे। आखिर में चेतावनी, यहाँ पर कही गई बातें एक आम जानकारी के लिए है। समय के साथ विज्ञान बदल सकता है। किसी भी जानकारी को अपने जीवन में लागू करने से पहले स्पेशलिस्ट डॉक्टर से व्यक्तिगत रूप से राय लेना अत्यंत आवश्यक है। Thank you. हम फिर मिलेंगे दूसरे वीडियो के साथ।